Welcome friends, आज का हमारा वीडियो है डिफरेंट टाइप ऑफ हैमर्स के बारे में। इससे पहले हमने मार्किंग और मेजरिंग टूल का वीडियो अपलोड कर दिया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो देखते हैं कि आज Hammer के बारे में। तो ऐसे तो मार्केट में बहुत सारे Hammer हैं। Hammer का क्लासिफिकेशन उसके शेप, साइज और वेट के अकॉर्डिंग किया गया है और उसका यूज भी उसके शेप, साइज और वेट पे ही डिपेंड करता है। तो देखते हैं, पहला Hammer है हमारा claw hammer. Claw hammer most usage hammer है, मोस्ट पॉपुलर Hammer है। सबसे ज़्यादा यूज क्लॉ Hammer का किया जाता है। इसका जो हैंडल है वो प्लास्टिक का या फिर रबर ग्रिप का बना होता है। इसका जो एक फेस है वो होता है फ्लैट, जिससे हम हैमरिंग कर सकते हैं। दूसरा फेस इसका होता है, ये होता है क्लो, इसी के नाम पे इसका पड़ा है नाम क्लो Hammer. इससे हम कील वगैरह को, काटी को हम लकड़ी से निकाल सकते हैं। इसका मोस्ट पॉपुलर जो यूज किया जाता है मोस्ट पॉपुलरली, उसका साइज जो होता है 455 से 680 ग्राम के बीच में। नेक्स्ट है हमारा ball pin hammer. Ball pin hammer का यूज करते हैं हम लोग, या तो उसका यूज करते हैं मेटल को शेप देने में, या फिर करते हैं यूज उसका रिविट को क्लोज करने के लिए, रिविटिंग करने के लिए उसका हम क्लोज करते हैं। इसका यूज मोस्टली इंजीनियर्स लोग करते हैं। इसका क्या होता है कि एक फेस तो होता है जो नॉर्मल होता है, दूसरा फेस होता है वो बॉल पिन की तरह होता है, बॉल की तरह होता है, स्फेरिकल होता है, इसलिए इसका नाम पड़ा है बॉल पिन Hammer. इसका अवेलेबल साइज है वो 55 से 110 ग्राम के बीच में होता है, लेकिन जो मोस्टली यूज होता है उसका जो वेट होता है वो 110 ग्राम से 165 ग्राम के बीच में होता है। ये जनरल यूज्ड वाला है, मोस्ट पॉपुलर है। ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है कि बॉल पिन Hammer का मोस्ट पॉपुलर वेट कितना होता है या फिर वेट कितना होता है। नेक्स्ट है हमारा cross pin hammer. Cross pin hammer का भी काम है मेटल को शेप देने के लिए। इसका एक पिन होता है, मतलब एक जो एंड होता है वो होता है परपेंडिकुलर टू the handle, मतलब जो हैंडल है उसके परपेंडिकुलर होता है, मतलब दोनों राइट एंगल पे होते हैं। ठीक है। नेक्स्ट है हमारा क्रॉस पिन पिन Hammer, मतलब ये क्या है कि लाइट वर्जन है क्रॉस पिन स्ट्रेट Hammer का। क्रॉस पिन स्ट्रेट Hammer का ये लाइट वर्जन है, छोटा रूप है उसका। इसका वेट होता है 55 ग्राम, 55 ग्राम इसका वेट होता है। नेक्स्ट है हमारा क्लब या लैंप Hammer. क्लब या लैंप Hammer, क्लब या लैंप Hammer का क्या होता है कि इसका दोनों फेस होता है वो फ्लैट होता है। जो डबल फेस है, डबल फेस Hammer है ये, लेकिन दोनों फेस इसका फ्लैट होता है। इसका यूज करते हैं लाइटर डोमेस्टिक वर्क के लिए इसका यूज करते हैं, जैसे चीजल पे स्ट्राइक करने के लिए या फिर काटी वगैरह को उसको स्ट्राइक करने के लिए। इसका एवरेज वेट होता है वो होता है 1135 ग्राम। मोस्ट सूटेबल वेट है वो है 1135 ग्राम। नेक्स्ट है हमारा sledge hammer. Sledge hammer काफ़ी भारी Hammer होता है। इसका यूज करते हैं हैवी मेटल वर्क्स में या फिर मेटल को काटना है, सरिया को काटना है, उसमें हम इसका यूज करते हैं, या फिर कंक्रीट को तोड़ने में इसका यूज करते हैं। इसका वेट वेरी करता है 7 से 14 पाउंड के बीच में। उसके बाद है मैलेट। मैलेट क्या होता है, ये लकड़ी का बना होता है। इसका हैंडल भी लकड़ी का होता है और ये जो स्ट्राइकिंग वाला पोजीशन है वो भी होता है लकड़ी का बना हुआ। लेकिन जो इसका एक एंड है, ये वाला जो ये एंड है, ये होता है इंक्लाइंड। इंक्लाइंड इसलिए दिया जाता है क्योंकि जब हम इसका यूज करते हैं सीट मेटल वर्किंग में, जब सीट मेटल पर स्ट्राइक करें तो उस पर सही से स्ट्राइक हो पाए, इसलिए थोड़ा सा इंक्लाइनेशन इसमें दिया जाता है, मतलब ये थोड़ा सा टैपर्ड होता है, ठीक है। उसके बाद है soft face hammer. Soft face hammer, इसका जो फेस होता है या तो रबर का बना होता है या फिर ये प्लास्टिक का बना होता है, या रबर का बना होगा या फिर प्लास्टिक का बना होगा। ये सॉफ्ट काम में यूज किया जाता है, जैसे कि हम सीट मेटल वर्क, एल्युमिनियम का सीट का कोई चादर का बना रहे हैं कोई चीज़, तो उसमें हम इसका यूज करते हैं। और ये इसका हैंडल होता है वो वुडन होता है या फिर प्लास्टिक का भी हो सकता है। लेकिन ये जो स्ट्राइकिंग वाला पॉइंट है Hammer का, ये इंटरचेंजेबल होता है। आप इसको चेंज कर सकते हैं, प्लास्टिक से चेंज करके आप रबड़ लगा सकते हैं या फिर कोई और मटेरियल लगा सकते हैं आपके अपने यूज के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है हमारा पावर Hammer. पावर Hammer का यूज किया जाता है, ये इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, इसलिए इसका नाम दिया गया है पावर Hammer. पावर Hammer का काफ़ी ज़्यादा यूज है इंडस्ट्रियल में, इंडस्ट्री में पावर Hammer का ही यूज किया जाता है। मोस्ट जो यूजेज है, मोस्टली यूज है वो होता है कि नेल्स जो काटी ठोकने वाला होता है वो सबसे ज़्यादा यूज किया जाता है पावर Hammer. और भी इंडस्ट्री में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज है। उसके बाद है special purpose hammer. Special hammers जिसको बोलते हैं, ये काफ़ी हैमर्स तो बहुत काफ़ी तरीके के होते हैं, लेकिन जितना अभी तक पढ़े हैं हम लोग वो काफ़ी ज़्यादा यूज में होते हैं, उससे क्वेश्चन हम पूछने की संभावनाएँ ज़्यादा है। लेकिन और भी बहुत ज़्यादा Hammer है तो उनके नाम सिर्फ यहाँ पे लिख दिया है मैंने, तो देख लेते हैं। पहला है ब्रिक Hammer जो राजमिस्त्री यूज करते हैं। उसके बाद है वेल्डर Hammer जो वेल्डर लोग यूज करते हैं। उसके बाद है टीनर्स Hammer. उसके बाद है इलेक्ट्रीशियन Hammer, जो इलेक्ट्रीशियन होते हैं जो Hammer यूज करते हैं उसको बोलते हैं इलेक्ट्रीशियन Hammer. उसके बाद है ड्राई वॉल Hammer. उसके बाद है टैक Hammer. उसके बाद है डेड विलो Hammer. उसके बाद है Bushing hammer, half haystack hammer, उसके बाद एल्युमिनियम Hammer जो एल्युमिनियम का बना होता है, फिर है ब्लॉकिंग Hammer. नेक्स्ट है हमारा जियोलॉजिस्ट Hammer. जियोलॉजिस्ट Hammer का यूज करते हैं जियोलॉजिस्ट लोग हैं वो। उसके बाद है लेथ Hammer, उसके बाद है पैलिसिंग Hammer, उसके बाद है स्केलिंग Hammer, उसके बाद है रूफर्स एंड स्लेटर्स Hammer. ये सारे ज़्यादा Hammer हैं वो इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन एग्जाम से पहले इनका नाम एक बार देखना ज़रूरी है। तो इतने सारे इंपॉर्टेंट हैमर्स थे। अब आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए।